हे गाइस, कैसे आप सब? मैं हूं निखिल और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा तीन ऐसे Graphic Design Ideas जो आप यूज़ कर सकते हो अपने नेक्स्ट डिज़ाइन प्रोजेक्ट में। तीनों ही डिज़ाइंस बहुत ही इंटरेस्टिंग है और इन्हें बनाने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे adobe Illustrator। सो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ऑल राइट गाइस, तो यहाँ पर है हम लोग adobe Illustrator के अंदर और यहाँ पर मैंने एक बहुत ही सिंपल सा डॉक्यूमेंट ऑलरेडी क्रिएट करके रखा हुआ है जिसका साइज़ है 1920 बाई 1080 और यहाँ पर मेरे पास कुछ कलर पैलेट्स है जो मैंने बनाए हैं, ग्रेडियंट कलर पैलेट्स। और बाय the way आप लोग ये पूरी Free Project File download कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, बिल्कुल फ्री है, डाउनलोड करो और फिर इस ट्यूटोरियल के साथ कंटिन्यू करो ताकि आप लोग भी साथ ही साथ इसे क्रिएट कर सकते हो। तो इस पहले Graphic Design Idea में हम लोग जो ब्लेंड ऑप्शन है Illustrator में उसका यूज़ करने वाले हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो मेरे पास कलर पैलेट्स है जो कि बेसिकली बस सर्कुलर शेप्स है। तो आपको बस यहाँ जाना है, eclipse tool, ellipse tool, sorry किसने मुझे लास्ट वीडियो में पॉइंट आउट किया था, इसे एक्लिप्स नहीं बोलते एलिप्स बोलते हैं, and that is correct. So ellipse tool से हम लोग यहाँ पर एक शेप क्रिएट कर लेंगे, आई प्रेस करेंगे और कलर जो भी मैं पिक विप करना चाहूँ तो ये कलर मुझे यूज़ करना है तो इसे मैं पिक विप कर लेता हूँ और इस सर्कल को मैं काफ़ी छोटा कर दूंगा कुछ ऐसे, और एक डुप्लीकेट ले लेते हैं यहाँ पर और इस बार मैं आई प्रेस करूँगा और सिलेक्ट करूँगा ये वाला कलर, ठीक है। एंड इसका और एक मैं ऑल्ट होल्ड, ऑल्ट होल्ड करके क्लिक करके फिर ड्रैग करेंगे डुप्लीकेट करने के लिए और आई प्रेस करके पिक विप करूँगा ये वाला कलर। तो हमारे पास तीन बहुत ही अच्छे ग्रेडियंट्स हैं। इनकी जो साइज़ है मैं थोड़ी सी चेंज करूँगा तो यहाँ पर जो लास्ट है उससे मैं काफ़ी ज़्यादा बड़ा कर दूँगा। तो ये हमारा जो तीन सर्कल्स है वो इससे मैं अभी के लिए यहाँ पर सेट कर देता हूँ। और फिर स्ट्रोक क्रिएट करने के लिए हमें एक पाथ चाहिए तो उसके लिए मैं सिलेक्ट करूँगा ये कर्वेचर पेन टूल। अगर आपके पास पुराना Illustrator वर्जन है तो आप सिंपली पेन टूल भी यूज़ कर सकते हो, बट मैं कर्वेचर टूल यूज़ करूँगा। और बहुत लोग मुझे पूछते हैं कि मैं कौन सा Illustrator वर्जन यूज़ करता हूँ, तो डजेंट मैटर, बहुत ही हार्डली डिफरेंस होगा अगर आप कोई सी सी ट्वेंटी एटीन या ट्वेंटी नाइनटीन यूज़ कर रहे हो। अगर आप सी एस सिक्स यूज़ कर रहे हो तो काफ़ी ज़्यादा ज़मीन आसमान का फ़र्क आ जाएगा, बट मैं यूज़ कर रहा हूँ सी सी ट्वेंटी ट्वेंटी टू। 2023 भी आ चुका है, उसे मुझे अभी अपडेट करना बस बाकी है, टाइम नहीं मिल पाया इसलिए मैंने अपडेट नहीं किया है उसे, पर उसमें कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर्स मैंने देखे हैं ऑनलाइन, तो उसे भी मुझे ट्राई करना है। बाय the way मुझे कमेंट करके बताओ कि नए Illustrator वाले वर्जन में आपको सबसे फेवरेट आपका कौन सा है नया फीचर। तो मैं ये कर्वेचर पेन टूल सिलेक्ट करूँगा और कुछ इस तरीके का मैं एक शेप जो है वो बना लेता हूँ, कुछ ऐसे, बहुत ही रफ सा मैं एक शेप यहाँ पर बनाऊंगा। एंड फिर मुझे क्या करना है, फिल मैं सेट कर दूंगा नन पे, मतलब ज़ीरो पे, और स्ट्रोक ऐड कर देंगे। बस नाम के लिए ये स्ट्रोक है, कुछ इस तरीके से। कलर मैं कुछ डिफरेंट सा दे देता हूँ ब्लैक, ताकि आपको दिखे मैं क्या कर रहा हूँ। और मैं चाहूँ तो इन पॉइंट्स को प्रॉपरली और थोड़ा सा एडजस्ट कर लूँगा इस तरीके से। आप लोग चाहो तो पॉइंट और एक ऐड कर सकते हो और फिर इसे एडजस्ट करो, आराम से टाइम लेके करो। मैं थोड़ा सा फास्ट यहाँ पर कर रहा हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो, ठीक है। तो ये हो गया हमारा शेप बेसिकली, और एंटर प्रेस करेंगे और फिर मैं सेलेक्ट करूँगा हमारा नॉर्मल सिलेक्शन टूल। तो ये हो गया हमारा स्ट्रोक। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो मैं इस सर्कल को इस पॉइंट पे रख दूंगा, इसे मैं रख दूंगा कुछ यहाँ पर, थोड़ा सा छोटा कर लेंगे, ज़्यादा ही बड़ा लग रहा है मुझे, और इससे मैं सेट कर दूंगा यहाँ पर, ठीक है, कुछ इस तरीके से। ऑल राइट, और फिर इन तीनों ही शेप्स को शिफ्ट होल्ड करके सिलेक्ट करेंगे, जाएंगे ऑब्जेक्ट ब्लेंड, ब्लेंड ऑप्शंस, और यहाँ पर मैं सिलेक्ट करूँगा स्पेसिफाइड स्टेप्स। बाय डिफ़ॉल्ट ये शायद स्मूथ कलर पे होगा, तो आपको सेट करना है स्पेसिफाइड स्टेप्स पर, 400 सही रहेगा। क्लिक करेंगे ओके पर, फिर जाएंगे ऑब्जेक्ट ब्लेंड एंड मेक। तो हमें ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा एक ग्रेडियंट स्ट्रोक मिल जाता है। अब हमें इसी स्ट्रोक के लिए ये पाथ सेलेक्ट करना है, तो सिंपली मैं इन दोनों ही चीज़ों को सिलेक्ट कर लूँगा इस तरीके से, जाएंगे ऑब्जेक्ट ब्लेंड और रिप्लेस स्प्लाइन, एंड बूम, हमें ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा एक थ्री डी स्ट्रोक यहाँ पर देखने मिल जाता है। और सबसे बेस्ट चीज़ इस इफेक्ट की ये है कि आप इसे जैसे चाहे वैसे डिज़ाइन कर सकते हो पूरा कंप्लीट होने के बाद भी। तो आपको सिलेक्ट करना है डायरेक्ट सिलेक्शन टूल, और फिर मैं चाहूँ तो इसमें मान लीजिए मुझे इस पॉइंट को एडजस्ट करना है तो वो मैं यहाँ से कुछ ऐसे एडजस्ट कर लूँगा, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग सा शेप हमें देखने मिल जाता है। अगर मैं चाहूँ तो इस सर्कल को सिलेक्ट करके थोड़ा सा छोटा कर सकते हैं, तो पूरा डिज़ाइन जो है वो काफ़ी adjustable, you get the idea. और अगर मैं चाहूँ तो ए प्रेस कर सकते हैं डायरेक्ट सिलेक्शन टूल बेसिकली लाने के लिए, और इस पॉइंट को मैं इस तरीके से यहाँ पर ड्रैग करके एडजस्ट कर दूंगा। मैं ट्राई कर रहा हूँ इसे फ्रेम के अंदर ही रखूँ, ठीक है। एंड ओवरऑल फिर सेलेक्ट करके मैं छोटा कर ही सकता हूँ कुछ ऐसे। तो ये एक बस एक बेसिक एग्जाम्पल है कि आप लोग कैसे इस बेसिक डिज़ाइन को इस तरीके से थ्री डी स्ट्रोक ऐड करके और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हो। और तो और आप लोग चाहो तो सिंगल सर्कल को भी सिलेक्ट कर सकते हो इस तरीके से, फिर जी प्रेस करो ग्रेडियंट टूल लाने के लिए, और फिर मैं ड्रैग करके इस तरीके से इसका जो कलर की वाइब है पूरी वो भी थोड़ी चेंज कर सकता हूँ। तो देख रहे हो पूरा स्ट्रोक किस तरीके से चेंज हो रहा है, विच इज़ क्वाइट अमेजिंग.
तो अभी के लिए मैं कंट्रोल जेड प्रेस करूँगा, जो पहले लुक था आ, मुझे वो ही ज़्यादा पसंद है विच इज़ दिस वन. काफ़ी अच्छे हाईलाइट्स एंड शेडोज़ यहाँ पर देखने मिल जाते हैं। मैं यहाँ पर इस सर्कल को चाहिए तो थोड़ा चेंज कर सकता हूँ, जी प्रेस करेंगे और इसे मैं एक्चुअली रोटेट कर लूँगा कुछ ऐसे। एंड जैसा कि आप देख सकते हो इस तरीके से आप इसे एडजस्ट जो है कर सकते हो। तो ऊपर आ जाएंगी हाईलाइट्स और नीचे आ जाएंगे शेडोज़। तो ये बहुत ही सही दिखता है। अगर आप चाहो तो इसको और एनहांस करने के लिए बेसिकली आप कहाँ पे यूज़ करोगे इस डिज़ाइन को, तो आप यहाँ पर टेक्स्ट ऐड कर सकते हो जो अभी आपको डालना हो। मे बी टाइप करते हैं ग्रेडियंट स्ट्रोक डिज़ाइन से बड़ा कर लेंगे और फॉन्ट मैं यूज़ करूँगा हेल्वेटिका। बहुत सारे हेल्वेटिका के मेरे पास वेरिएंट्स है तो काफ़ी कंफ्यूजिंग कभी कभी हो जाता है। एंड फिर जो कलर है एक्चुअली इसका जो पहले तो स्पेसिंग मैं थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूँ यहाँ पर, कुछ ऐसे ये सही रहेगा। ऑल राइट, एंड कलर मैं सेलेक्ट करूँगा वाइट इस तरीके से। और थोड़ा सा इससे इस पे यहाँ पर फोकस लाने के लिए मैं ऐड कर सकता हूँ एक रेक्टेंगल बेसिकली कुछ इस तरीके से। स्ट्रोक ऐड कर देंगे रेक्टेंगल में, मुझे फिल नहीं चाहिए, फिल को मैं नन पे सेट कर दूंगा और स्ट्रोक का कलर हम लोग सेट कर देंगे वाइट पे। काफ़ी ज़्यादा मोटा स्ट्रोक हो गया, थोड़ा सा पतला, इतना सही होगा मेरे ख्याल से। Yes, that is looking much better. ये काइंड ऑफ काफ़ी अच्छा एक लुक यहाँ पर हमें मिल जाता है। इससे मैं पीछे मूव कर लूँगा इस स्ट्रोक के, तो कंट्रोल शिफ्ट और लेफ्ट स्क्वायर ब्रैकेट जिसे पीछे चले जाएगा, हमारे बैकग्राउंड के भी पीछे चले गया, तो बैकग्राउंड को भी सिलेक्ट करके मैं पीछे मूव कर दूंगा। तो ये बहुत ही अच्छा सा एक बहुत ही मिनिमलिस्टिक सा डिज़ाइन यहाँ पर हम लोग इस तरीके से क्रिएट कर सकते हो। अगेन मैंने बहुत ही सिंपल शेप लिया है, जैसे कि मैंने यहाँ पर सर्कल लिया है। अगर आप चाहो तो ट्रायंगल, स्टार कुछ भी ले सकते हो। स्टार्स से मैं बोलूँगा कि प्ले अराउंड करो, बहुत ही इंटरेस्टिंग शेप्स और रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। ठीक है, तो अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट डिज़ाइन की ओर। उसके लिए मैं जाऊँगा और एक न्यू डॉक्यूमेंट क्रिएट करूँगा 2000 बाई 2000 का। इसे हम नाम दे देंगे थ्री डी टेक्स्ट। ठीक है, ओके। एंड सबसे पहले तो एक बैकग्राउंड ऐड कर देते, तो ऑलरेडी मेरे पास ये जो बैकग्राउंड है उससे मैं ऐड कर दूंगा। कंट्रोल सी कंट्रोल वी, टाइम नहीं ज़्यादा वेस्ट करेंगे बैकग्राउंड पर। ठीक है, इसे मैं नाम दे दूंगा बी जी फॉर बैकग्राउंड और लॉक कर देंगे। फिर टेक्स्ट टूल सेलेक्ट करेंगे, टेक्स्ट करेंगे, टाइप टेक्स्ट करेंगे, टाइप करेंगे जो भी लेटर हमें यूज़ करना है। तो आर मैं टाइप कर रहा हूँ और शिफ्ट होल्ड करके इसे बड़ा कर लूँगा शिफ्ट और ऑल्ट से। और पता नहीं, याद नहीं मुझे मैंने कौन सा फॉन्ट यूज़ किया था, तो वो देख लेता हूँ। तो मैंने यूज़ किया है मॉन्ट हैवी डेमो, तो वही फॉन्ट मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा।
There we go. So मैंने आर लेटर लिया है, अगर आप चाहो तो पूरा एक नाम ले सकते हो, उसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा। एक बार आप इफेक्ट समझ लो, फिर आप चाहो तो दुनिया भर का बुक भर के आप टेक्स्ट डाल सकते हो उसमें, ठीक है। तो अभी के लिए मैं इसे बड़ा कर लेता हूँ इस तरीके से। कलर कुछ अच्छा सा देंगे तो kind of pinkish red colour काफ़ी सही जाएगा। ओके, एंड फिर राइट क्लिक करके क्रिएट आउटलाइंस में इसे कन्वर्ट कर देंगे। फिर जाएंगे इफेक्ट में 3D and classic 3D extrude and bevel. फिर मैं यहाँ पर इसे रोटेट कर दूंगा कुछ ऐसे, ठीक है। और यहाँ पर जाएंगे एक्सट्रूड डेप्थ काफ़ी ज़्यादा हमें रखनी है, अराउंड सिक्स सेवन हंड्रेड सही रहेगा। एंड थोड़ा सा इसे एडजस्ट कर लेते हैं तो ये काफ़ी सही लग रहा है। क्लिक करेंगे ओके पर, जाएंगे ऑब्जेक्ट एक्सपांड अपीयरेंस पर, फिर सेलेक्ट करेंगे हमारा डायरेक्ट सिलेक्शन टूल और इस आर को सेलेक्ट करके control X to cut and control F to paste it on front, ताकि ये अलग हो जाए इस पूरे ग्रुप से। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दो लेयर्स है, ये है आर का लेयर और ये है बाकी ग्रुप का layer, and that is exactly what I want. तो अब इसे सेलेक्ट करेंगे एंड फिर हम जाएंगे ग्रेडियंट में। अगर आपको ग्रेडियंट ऑप्शन नहीं दिख रहा है तो आपको जाना है विंडो में एंड ग्रेडियंट को ऑन कर देना है, ठीक है। तो इसे सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर जाकर मैं जो सिंपल ग्रेडियंट है इसे अप्लाई कर देता हूँ। फिर जो वाइट है उसे सेलेक्ट करेंगे, पिक व्हिप कलर सेलेक्ट करेंगे और जो बैकग्राउंड का कलर है उसे पिक व्हिप कर लेंगे। एंड फिर हम ब्लैक कलर सेलेक्ट करेंगे, पिक व्हिप टूल सेलेक्ट करेंगे और आर से कलर पिक व्हिप कर लेंगे। फिर यहाँ पर ये जो छोटा डॉट दिख रहा है जो कि एक ग्रेडियंट स्लाइडर, इसे मूव करेंगे इस तरीके से, तो हमें एक अच्छी डेप्थ मिल जाएगी पूरे इस ग्रेडियंट में। और जिस तरीके का लुक मुझे चाहिए था वो मुझे यहाँ पर मिल जाता है। बट यहाँ पर कुछ इश्यूज़ है, जैसे कि अगर मैं जूम इन करूँ तो यहाँ पर देख सकते हो दो शेप्स है, तो उसे मर्ज करना है हमें। तो सबसे पहले तो मैं डायरेक्ट सिलेक्शन टूल सेलेक्ट करूँगा, इस शेप इस शेप को सिलेक्ट करूँगा, शिफ्ट होल्ड करूँगा, फिर इस शेप को सिलेक्ट करूँगा और फिर पाथ फाइंडर में जाके इसे मर्ज कर दूंगा। अगर आपको पाथ फाइंडर भी नहीं मिल रहा है तो विंडो में जाना है, बेसिकली यहाँ पर आपको मिल जाएगा। जो भी चीज़ें नहीं मिलती है विंडो में जाके आपको मिल जाएंगी। उसी तरीके से मैं इस शेप को भी मर्ज कर लूँगा। तो अभी ये काफ़ी ज़्यादा क्लीन लग रहा है, बट अभी भी उतना डेप्थ इसमें क्रिएट नहीं हुआ है। तो उसे क्रिएट करने के लिए मैं इस आर को सेलेक्ट करूँगा, control C to copy, control F to paste it on top of that. तो उसके ऊपर ये पेस्ट हो चुका है। और फिर यहाँ पर जाकर मैं जो white and black default gradient होता है उसे सेलेक्ट कर लूँगा, जी प्रेस करूँगा एंड यहाँ से हम लोग बनाएंगे एक शेप कुछ ऐसे, ठीक है। और फिर इसका जो ट्रांसपेरेंसी का ब्लेंडिंग मोड है इस लेयर का उसे सेट कर दूंगा मैं आई गेस सॉफ्ट लाइट पे, या that is looking good. And फिर इसे मैं थोड़ा सा एडजस्ट कर लूँगा कुछ ऐसे, तो काफ़ी अच्छा हमें एक लुक यहाँ पर देखने मिल जाता है। फिर इसे सेलेक्ट करेंगे, control C control F to copy paste it on the front. Fill को मैं सेट कर दूंगा नन पे और ऐड करेंगे stroke of around two pixels should be good. इसे मैं सेट कर दूंगा वाइट पे और जो ब्लेंडिंग मोड है वो सॉफ्ट लाइट पे सेट है, तो ये काफ़ी एक अच्छा यहाँ पर हमें स्ट्रोक देखने मिल जाता है। बट फिर मैं इस, इस स्ट्रोक को सिलेक्ट करूँगा, जाऊँगा इफेक्ट ब्लर गाजियन ब्लर और ऐड करेंगे 25 पिक्सल का गाजियन ब्लर, जिससे एक बहुत ही अच्छी सी एज यहाँ पर हमें देखने मिल जाती है। अगर आप ध्यान से देखो तो बहुत ही मिनिमल सी है। I think Gaussian blur थोड़ा सा ज़्यादा हो गया, तो मैं अपीयरेंस में जाके गाजियन ब्लर को थोड़ा कम कर दूंगा, around I guess ten should be good. तो यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा सा ग्लोइंग सा इफेक्ट आपको एजेस पे देखने मिल जाता है। And boom, there we go, एक थ्री डी ग्रेडियंट टेक्स्ट बहुत ही सिंपल टेक्निक यूज़ करके, और ये टेक्निक बहुत ही यूज़फुल है। अगर आप पूरा कोई नाम लिखना चाहते हो तो भी आप इस टेक्निक को यूज़ कर सकते हो। काफ़ी प्रोफेशनल और काफ़ी थ्री डी लगेगा, मतलब फ्लैट डिज़ाइन नहीं लगेगा। तो ये टेक्निक थी मेरी दूसरी technique which I think you will find it helpful. अब बढ़ते हैं हमारी थर्ड टेक्निक की ओर, जो सबसे सिंपल है और अगेन हम लोग ब्लेंड मोड ब्लेंड ऑप्शन का यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं। तो हम जाएंगे फाइल में, क्रिएट करेंगे एक न्यू डॉक्यूमेंट। सेम ही मैं इसे नाम दे दूंगा थ्री डी टेक्स्ट ही है वैसे तो ये, तो थ्री डी टेक्स्ट ही नाम दे देते हैं। थ्री डी टेक्स्ट नया नया नाम दे देते हैं। ओके, बैकग्राउंड के लिए मैं यहाँ से इसी बैकग्राउंड को पहले तो सिलेक्ट कर लेता हूँ, अनग्रुप कर लेंगे और सेम बैकग्राउंड हम यहाँ पर ऐड कर देंगे और इससे भी मैं लॉक कर दूंगा। ये हो जाएगा हमारा बैकग्राउंड लेयर। एंड फिर इसके ऊपर मैं जो भी टेक्स्ट टाइप इन करना चाहूँ वो टाइप कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं ऑरेंज कलर सेलेक्ट करूँगा और टाइप करूँगा। सबसे पहले तो इसे बड़ा कर लेते हैं ताकि दिखे कि मैं क्या टाइप कर रहा हूँ। ठीक है, हम टाइप कर लेंगे डम्पी डोनट्स। आप बेसिकली जो भी टाइप करना चाहो वो टाइप कर सकते हो। और ये जो टेक्निक है, ये अगर कोई आप ब्रांडिंग कर रहे हो किसी कंपनी के लिए तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हो सकता है, काफ़ी फ़न टेक्निक है। तो मैं फ़ॉन्ट यूज़ करूँगा मिल्क कॉफ़ी, काफ़ी इंटरेस्टिंग फ़ॉन्ट है। और फिर हम जाएंगे कैरेक्टर्स में और इसका जो हाइट स्पेसिंग है उसे मैं काफ़ी कम कर लूँगा, तो कुछ यहाँ तक मुझे लग रहा है सही है। ठीक है, एंड इसे बड़ा कर लेंगे। कलर के लिए मैं यूज़ करूँगा एक अच्छा सा ऑरेंज कलर, जो कि ये सही लग रहा है। फिर राइट क्लिक करेंगे, क्रिएट आउटलाइंस में कन्वर्ट कर देंगे, इसे सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल सी कंट्रोल एफ, ताकि एक नया कॉपी यहाँ पर ऊपर पेस्ट हो जाए। और अगर आपको ये आइकन्स काफ़ी छोटे दिख रहे हैं ना, तो आपको यहाँ जाना है, यहाँ पर आपको पैनल ऑप्शन मिल जाएगा जो अभी स्क्रीन के बाहर है, पैनल ऑप्शन में जाकर आपको इसे सेट कर देना है अदर पे और इसे मैं नॉर्मली रखता हूँ अराउंड ट्वेंटी फाइव। तो अच्छे खासे ये बड़े आइकन्स यहाँ पर हो जाते हैं और अच्छे से सब दिखता भी है प्रॉपरली, ठीक है। तो बॉटम वाला या सेकेंड जो लेयर है वो सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर इसे छोटा कर दूंगा कुछ ऐसे, और इसका जो कलर है वो मैं काफ़ी डार्क कर दूंगा, around brown, like dark brown. फिर इन दोनों ही लेयर्स को सिलेक्ट करेंगे, जाएंगे ऑब्जेक्ट में, ब्लेंड, ब्लेंड ऑप्शन यहाँ पर जाकर स्पेसिफाइड स्टेप्स में से सेट कर देना है, 400 सही है। क्लिक करेंगे ओके पर, फिर जाना है object, blend and make and boom, हमें ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा एक थ्री डी टेक्स्ट यहाँ पर देखने मिल जाता है। और सबसे बेस्ट चीज़ इस डिज़ाइन की ये है कि अगर मैं सेकंड टेक्स्ट सेलेक्ट करूँ और इसे जहाँ पर भी मूव करूँ, ये इस तरीके से बहुत ही इंटरेस्टिंग सा हमें लुक दे देगा। तो बहुत सही लगता है मुझे पर्सनली ये टेक्निक बहुत ज़्यादा पसंद है। बट यहाँ पर एक चीज़ मैं भूल गया हूँ, उससे मैं फिक्स करूँगा। सबसे पहले तो इसे कंट्रोल जेड करेंगे फिर से, ठीक है। इसे सेलेक्ट करेंगे, जाएंगे इफेक्ट, वार्प एंड वेव में। तो मुझे ये एक फील जो है यहाँ पर ऐड करनी थी, ठीक है। एंड फिर मैं जाऊँगा object, expand appearance and boom. अब मैं सेम प्रोसेस यहाँ पर रिपीट करूँगा। तो अब मैं बॉटम वाला टेक्स्ट सेलेक्ट करूँगा, इसे छोटा कर देंगे कुछ ऐसे, एंड कलर हम लोग दे देंगे dark tone. Okay, object, blend and make. फिर मैं बॉटम वाला टेक्स्ट को सिलेक्ट करूँगा और फिर मैं यहाँ पर इसे मूव कर देता हूँ कुछ ऐसे, काफ़ी सही लग रहा है। फिर हम जाएंगे यहाँ पर इसको जो ऊपर वाला टेक्स्ट है उसे सिलेक्ट करेंगे और कंट्रोल सी कंट्रोल एफ मैं प्रेस करूँगा, जिससे एक नया लेयर यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा उसी टेक्स्ट के साथ। इसे मैं मूव कर लूँगा ब्लेंड ग्रुप के बाहर। मेक श्योर करना है कि ये ब्लेंड ग्रुप के बाहर हो, और फिर इसका जो कलर है उससे मैं थोड़ा लाइटर टोन में स्विच कर लूँगा कुछ ऐसे, जिससे हमें ये बहुत ही अच्छी सी एक डेप्थ जो है वो देखने मिल जाती है और काफ़ी क्लीन लुक हमें मिल रहा है इस डम्पी डोनट्स का। So that is a wrap guys. I hope आप लोगों को आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो मुझे लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं। और एक छोटी सी अनाउंसमेंट करनी है मुझे कि मेरा course getting started with After Effects is on sale, जहां पर ना सिर्फ आप इसे बाय कर सकते हो नाइन नाइन्टी रुपीज़ में, प्लस इसके साथ आपको मिलेगा 555 प्लस मोशन ग्राफिक्स पैक बिल्कुल फ्री। बस कोर्स में एनरोल करने के बाद आपको मुझे सिंपली जो परचेज रिसीट है वो ईमेल करनी है और मैं आपको मैनुअली खुद से 555 प्लस जो मोशन ग्राफिक्स पैक है वो सेंड करूंगा with activation keys and everything. So it's a limited time offer, link मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो ज़रूर जाके इसे चेकआउट करें। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.